हम हैं इंडियंस और हम इंडियंस चीज़ों को बर्बाद होने नहीं देते। तो इसी सिद्धांत पे आज की रेसिपी है। ये हैं कुछ बचे खुचे से बिस्किट्स। ये अलग अलग तरह के बिस्किट्स की एक बहुत ही बढ़िया सी रेसिपी बनने वाली है। ये बिस्किट थोड़े से नरम भी हो गए हैं, लेकिन रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आप वीडियो देख रहे हैं, आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सबसे पहले सब्सक्राइब कर दें, लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें, हमारे वीडियोस को शेयर करें and welcome to my channel. तो इसके लिए हमको सबसे पहले इन बिस्किट्स को ग्राइंडर में ग्राइंड कर लेना है। मिक्सर ग्राइंडर जो होता है उसमें अच्छे से इसको पीस लें और हमको एक छन्नी लेना है और उस छन्नी में मैं पिसे हुए बिस्किट्स को डाल रही हूँ। ये तकरीबन एक कप था। अब मैंने लिया है बेकिंग सोडा और एक चम्मच बेकिंग पाउडर। मैंने इसमें एक चम्मच कोकोआ पाउडर डाला है और इस सबको मैंने एक साथ छान लिया। बड़े से बर्तन में इसको अच्छे तरीके से छानना है ताकि जितनी भी चीज़ें अपने पाउडर फॉर्म में डाली हैं वो मिक्स हो जाए। अब ये कुछ बचे खुचे पार्टिकल्स हैं जो थोड़े से बड़े साइज़ के हैं, तो मुझे इसको हाथ से ही चूर कर लेना है या चम्मच की मदद से चूर कर लेना है। अब मैंने एक बड़ा सा पॉट लिया है, उसमें मैंने दो अंडे डाले हैं सावधानी से और मैं अब डाल रही हूँ इसमें मक्खन। मक्खन मेरा 30 ग्राम है, आप मेजर करके ले सकते हैं। और ये है शक्कर, शक्कर है एक चौथाई कप। इन सब चीज़ों को मुझे बढ़िया मिक्स करना है। आप यहाँ पे वेनिला एसेंस भी डाल सकते हैं। उसके बाद मैंने ग्रेजुअली धीरे धीरे इसमें जो मैंने पाउडर बनाया हुआ है बिस्किट्स का वो सारा डालना है और बीट करते जाना है। इसको बढ़िया मिक्स करते जाएं। इसको मिक्स करना बहुत ज़रूरी है, बढ़िया सारी चीज़ों को मिक्स करना है। उसके बाद हमको इसमें डालना है दूध। अगर ये थोड़ा सा भी गाढ़ा होना शुरू हो तो हमको इसकी कंसिस्टेंसी ठीक करने के लिए थोड़ा थोड़ा दूध डालते जाना है। मैंने इसमें टोटल आधा कप दूध यूज़ किया है और वो भी मैंने धीरे धीरे डाला है। जब मेरा मिक्सचर थोड़ा गाढ़ा होता था तो मैं इसमें दूध ऐड कर देती थी। तो वैसे ही आपको करना है, धीरे धीरे दूध ऐड करते जाएं और बढ़िया से इसको ब्लेंडर की मदद से मिक्स करते जाएं। आप चाहें तो हाथ से भी कर सकते हैं, हैंड ब्लेंडर का यूज़ कर सकते हैं या चाहें तो मिक्सर ग्राइंडर का भी यूज़ कर सकते हैं। इसको बीट करना, मिक्स करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अच्छे से मिक्स कर लें इसको, इस तरीके से हो जाना चाहिए। अब मैंने इसमें कुछ चोको चिप्स डाले हैं क्योंकि ये चॉकलेट फ्लेवर बना रही हूँ मैं केक, तो आप चाहें तो इसमें चोको चिप्स ऐड कर सकते हैं, नहीं है तो कोई बात नहीं। तो चोको चिप्स डालने के बाद मैंने इसको फिर से मिक्स किया और अच्छे से सब में मिला लिया इसको। और मैं चोको चिप्स को ऊपर से भी ऐड करूँगी, इसलिए मैंने इसको बढ़िया मिक्स कर लिया। देखिए ये है कंसिस्टेंसी, इस कंसिस्टेंसी में आपको बैटर को लाना है। मैं बना रही हूँ टी केक, इसलिए मैंने कुछ इस तरीके के मोल्ड इस्तेमाल किए हैं। ये छोटे-छोटे केक्स बनते हैं। इसको मैंने अच्छे से ग्रीस कर लिया है, नीचे में लगा लिया है बटर इसमें ताकि ये चिपके नहीं। तो आप भी लगा लें, ये स्टेप बहुत ज़रूरी है। अगर आप केक बनाते हैं तो हमेशा उसको ग्रीस कर लें। उसके बाद मैंने बटर पेपर का यूज़ किया है, उस साइज़ का बटर पेपर काटा और इसमें लगा दिया है। तो ये देखिए दोनों में मैंने बटर पेपर लगा दिया है ग्रीस करने के बाद।
उसके बाद मैं इसमें मोल्ड में इसका जो बैटर है डाल रही हूँ। मुझे लगा था बैटर दो मोल्ड में आएगा, लेकिन वो एक ही मोल्ड में आ रहा है। तो मैंने एक मोल्ड हटा दिया है और मैं एक ही मोल्ड में केक बना रही हूँ। ये देखिए, ये फुल हो चुका है और जितना भी बचा हुआ बैटर है इसमें अच्छे से साफ़ करके डाल दें। ऐसे ही करना है आपको भी। ये रहे कुछ चोको चिप्स। जैसे कि मैंने बोला कि ये चॉकलेट केक है तो इसमें चोको चिप्स डालना ज़रूरी है। मैंने अपने ओवन को प्री हीट किया है और मैं इसको बेक करने वाली हूँ 180 डिग्री सेल्सियस पे और तकरीबन 25 मिनट लगने वाले हैं इसको बेक होने के लिए। देखिए ये कितना बढ़िया से फूल रहा है और ये बन के तैयार हो चुका है। इसके साइड्स को हमको अलग कर लेना है ताकि मैं इसको आसानी से बाहर निकाल सकूँ टिन से। इसकी साइड्स सारी आप एक चाकू से अलग कर लें। इस तरीके से आपको भी करना है। ये देखें, ये बढ़िया से अलग हो रहा है और इसको मैंने बाहर निकाल लिया। देखें कितने बढ़िया से ये बाहर आ रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, कहीं चिपका नहीं है। और मैंने जो ये बटर पेपर लगाया था इसको भी मुझे बहुत आराम से निकालना है। वैसे तो बटर पेपर लगाना उतना ज़रूरी नहीं होता है, बिना उसके भी काम हो जाएगा। अगर आपके पास है तो लगा लें। ये देखिए हमारा केक बन के रेडी है। इसको बोलते हैं Tea केक। इसको चाय के साथ सर्व करना है हमको। और आप देख सकते हैं कितना बाउंसी है ये और बहुत ही अच्छे से फ्लफ हुआ है। तो ऐसे कि ये Tea केक है तो मैंने इसके लिए चाय भी बना ली है। तो चाय और केक को एंजॉय करते हैं। और ये रहे मेरे Tea केक की स्लाइसेस। को बहुत ही तेज़ चाकू से आप उनको काट लेना है और इन्जॉय करना है इसको। चाय के साथ खा सकते हैं, बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं। तो हमारा जो टूटा फूटा पुराना सा बिस्किट था वो बहुत ही अच्छे तरीके से अब केक बन चुका है और इसको आप खा सकते हैं, एंजॉय करें। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो ज़रूर से लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब भी करें।